खट्टे डकार क्यों आते हैं? आज मैं आपको ऐसी पांच घरेलू टिप्स बताऊंगा जिनके इस्तेमाल से आपको फौरी तौर पे खट्टे डकार आना बंद हो जाएंगे। खाना खाने के बाद हमें डकार आता है और ये इस वजह से होता है कि हम जो चीज़ खाते हैं इसके साथ हवा भी हमारे मैदा में जाती है और वही फिर डकार की सूरत में खारिज होती है। हमारे खाने के साथ पंद्रह क्यूबिक सेंटीमीटर हवा भी पेट के अंदर जाती है और मैदा हवा की इतनी बड़ी मिकदार को अंदर नहीं रख सकता, इसलिए हवा मुंह के रास्ते डकार की सूरत में वापस पलट जाती है। कभी डकार कम और कभी ज़्यादा आते हैं। अक्सर औकात ज़्यादा डकार पेट ख़राब होने की वजह से आते हैं, क्योंकि पेट खाने को हज़म नहीं कर रहा होता और मैदा खाने से इतना भर चुका होता है कि अब हवा का अंदर गुज़र मुश्किल हो जाता है और यूँ डकार आते हैं और ऐसी सूरत में खट्टे डकार भी आते हैं, जिसकी वजह से अक्सर लोगों को मतली और कै आने लगती है। माहरीन बताते हैं कि तेज़ाबियत की वजह से माया मुंह की तरफ आते हुए अपने साथ हवा भी लाता है। डकारों की ज़्यादा तादाद की एक और वजह हमारी छोटी आंत में बैक्टीरिया की मिकदार का बढ़ना भी हो सकता है। आप ये आसान से घरेलू टोटके इस्तेमाल करके इन खट्टी डकारों से निजात हासिल कर सकते हैं। पुदीने की चाय। खट्टे डकार आने की सूरत में आप पुदीने की चाय बनाकर इस्तेमाल करें, लेकिन इसमें चीनी ना डालें। आपको काला नमक डालकर पी लें। पंद्रह मिनट तक आपकी ज़ुबान का जायका ख़राब रहेगा, मगर इसके बाद खट्टी डकारों का मसला ख़त्म हो जाएगा। लीमू। लीमू तेज़ाबियत को दूर करने में मदद देता है। इसका रस पिएँ या फिर इसको छिलकों समेत चबाकर खाएं, ये दोनों तरह फ़ायदेमंद है। इससे ना सिर्फ आपके मैदा में जलन ख़त्म होगी, बल्कि खाना भी जल्दी हज़म हो जाएगा। प्याज का पानी। खट्टे डकार आने की सूरत में आप प्याज के पानी को नींबू के रस के साथ दो चम्मच पी लें तो इससे मैदा जल्दी ठीक हो जाता है और मुमकिन है कि कै भी ख़त्म हो जाए, मगर फौरी आपको रिलीफ मिलेगा, क्योंकि प्याज के रस में तेज़ी एंटीबैक्टीरियल की वजह से होती है। ये अंदर जाकर फौरी तौर पर आपके मैदे को रिलीफ पहुंचाएंगे, जिसकी वजह से आपको खट्टे डकार आना बंद हो जाएंगे। अजवाइन के पाउडर को नीम गर्म पानी के साथ इस्तेमाल करने से पेट के तमाम मसाइल हल हो जाते हैं। आप भी इस टिप को इस्तेमाल करें और खट्टे डकारों से जान छुड़ाएं। अदरक। अदरक हर मसले में हमारी मदद करता है। खट्टे डकार आएँ तो अदरक का एक छोटा सा टुकड़ा मुंह में चबा कर खाएं। इससे जिस्म से फाजिल मादों का अखराज भी जल्दी होगा और जिस्म को ताकत भी मिलेगी और खट्टे डकार आना भी बंद हो जाएंगे। मैं उम्मीद करता हूँ आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।